Hello everyone, welcome to ARRIVEOnlineclasses. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं answer key of TET medical जो अभी आज पेपर हुआ है। GK Section है। इंग्लैंड की मुद्रा क्या है? पाउंड इसका आंसर है। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल इसका आंसर है। नेक्स्ट उन्नीस सौ सॉरी 2019 में जो दादा फाल्के पुरस्कार है वो किसको मिला? अमिताभ बच्चन इसका आंसर होगा। नेक्स्ट अंग्रेजों के टाइम पे किस रियासत पे उन्होंने अधिकार नहीं किया था? तो इसका आंसर है गोवा, पुर्तगालियों ने इस पे अधिकार किया था। नेक्स्ट दांडी यात्रा कब शुरू हुई थी? तो 1930 इसका आंसर है। भारतीय जो आपका ये कुछ क्लियर नहीं है, तो इसरो जो है वो इसके प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? तो आंसर इसका है आपका एस सिवान, जो आपके ये सिवान है। नेक्स्ट देखिए, जैविक खेती, which state leading in the organic farming? So answer will be none of this, क्योंकि इसमें जो है आंसर इसका मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट करंट प्रेसिडेंट कौन है नीति आयोग के? तो इसका आंसर है आपका राजीव कुमार। नेक्स्ट तत्तापानी जो स्थान है वो किस नदी के किनारे है? ब्यास इसका आंसर है। एनसीईआरटी की फुल फॉर्म क्या है? National counselling for educational research and training. Next question, Mount Abu किस राज्य में है? तो आंसर इसका सही होगा राजस्थान में। Next question is Sanna Marin किस देश की प्रधानमंत्री बनी है? तो आंसर इसका है फिनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के नागरिकों ने सर्वाधिक नोबेल प्राइज जीते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑब्वियसली यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो लिंगप्पा इसका आंसर है। कुल्लू में प्रसिद्ध दशहरा कब और किसने शुरू किया था? तो किसने शुरू किया था ये? जगत सिंह इसका आंसर है। अंग्रेजों ने शिमला को कब ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था अपनी? तो इसका क्या आंसर होगा? 1864। नेक्स्ट सीएए क्या है? तो ये है citizen amendment act. Next Bharat Mala क्या है? ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है? तो ministry of road transport and highways के अंडर ये आता है। हिमाचल प्रदेश में जो आलू संस्थान केंद्र है वो कहाँ है? कुफरी में है। नेक्स्ट इज कुटलैहड़ क्या है? ये एक रियासत है, किसका हिस्सा है अभी? ये ऊना का हिस्सा है। क्वेश्चन इज किसकी बहादुरी के लिए अंग्रेजों ने विक्टोरिया क्रॉस सम्मान दिया था? तो आंसर है इसका A option, captain Bhandari Ram. Next question, Akbar के राज दरबार में जो प्रसिद्ध कवि थे वो कौन थे? तो इसमें जो है बैरम खान इसका आंसर हो जाएगा। चीनी का कटोरा किसे कहते हैं? तो क्यूबा को चीनी का कटोरा कहते हैं। नेक्स्ट, इंडियन नेशनल आर्मी का गठन कब हुआ था? तो 1942 में इसका गठन हुआ था। सार्क जो एक यूनियन है उसका सदस्य नहीं है, इनमें से कौन सा है? तो मॉरिशियस इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चौरासी मंदिर का समूह कहाँ होता है? तो भरमौर इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो ग्लोबल जो इन्वेस्टमेंट मीट थी 2019 में, उसमें जो है सबसे ज़्यादा जो पैसा लगाया गया था, इन्वेस्टमेंट हुई थी, वो किसमें हुई थी? टूरिज्म में, पर्यटक में। नेक्स्ट देखिए, कांगड़ा का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नूरपुर। नेक्स्ट जो है, चमेरा टू विद्युत परियोजना जो है वो कहाँ पे है? तो चंबा में है। गुरु का लाहौर कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा Bilaspur. So this is all about for this video. Next section के लिए मैं Biology सेक्शन के लिए जल्दी वीडियो लाऊंगी। Thank you so much.